दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 24 four cross forty five house plan की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस मॉडल को डिस्कस करेंगे। हमारे सब्सक्राइबर थे, उन्होंने मुझे परसों कमेंट किया था कि मुझे सर चौबीस बाई पैंतालीस का एक house plan चाहिए, जिसमें एक बेहतरीन सा लुक हो। फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो वो भी आप देख पा रहे होंगे, एक अच्छा सी आपको देखने को मिल रहा है। तो चौबीस बाई पैंतालीस में इस प्लान को हम पूरा डिस्कस करेंगे स्टेप बाय स्टेप। बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ झाकड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने भी देखिए small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, साथ सब बेल आइकन जरूर प्रेस करें, इससे मैं आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। और दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, जैसा कि मैं हमेशा आपको बताता हूँ, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और आपसे मैं बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग house plan करता हूँ, चाहे वास्तु के अकॉर्डिंग हो या कोई भी स्कूल या बिल्डिंग कुछ भी बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर हमारा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन आप कांटेक्ट तभी करें जब आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहें। फ्री में बिल्कुल कांटेक्ट ना करें, क्योंकि वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस से देना होता है। और पेमेंट आप तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, अन्यथा आप अन्य व्यक्ति को पेमेंट बिल्कुल ना करें। तो चलो इस मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे, इसे जूम करके दिखाते हैं, इसका कॉस्ट भी बताएंगे कि इसमें घर को बनवाने में आपको कितना पैसा लगेगा। तो पूरा मैं जूम करके अगर दिखाऊं तो आपको रियलिस्टिक व्यू देखने को मिलता है। इन विंडो की बात करें तो टेक्सचर आपका देखिएगा, ये वुडन टेक्सचर है विंडो का, गेट का भी वुडन टेक्सचर आप देख पा रहे हो कि पूरा प्लानिंग। ये रेलिंग की अगर हम बात करें तो वो भी बहुत ही मैंने सिंपल सी डिजाइन की है। तो ये पूरा front elevation है, थ्री साइड क्लोज्ड है। आप देख पा रहे हो कि तीनों साइड से घर दोस्तों क्लोज्ड है और फ्रंट से ये ओपन है। अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये इसका दोस्तों ग्राउंड फ्लोर है। अगर हम बात करें, ये स्टेयर्स है जहाँ से आप चढ़ेंगे ऊपर, ये बारंदा आपको देखने को मिल जाता है। ये एक विंडो का पूरा डिजाइन है। ये बारंदा आपको मिलता है लगभग बारह बाई बारह का। और एक बेडरूम दोस्तों फ्रंट गेस्ट रूम से बोल सकते हैं, ये आपका एक गेस्ट रूम है फ्रंट में, जिसमें डोर मैंने यहाँ से दिया है। जैसे आप मेन डोर से एंट्री करते हैं, दोनों तरफ विंडो, जिसे वेंटिलेशन की प्रॉब्लम ना हो, आप अंदर जाते हैं। सबसे पहले आपको स्टेयर्स मिल जाती है जहाँ से आप चढ़ेंगे, उसके नीचे लेट एंड बाथ और जस्ट पूरा आपको एक हॉल टाइप का बड़ा बीच में मिल जाता है। और पीछे आपको दो बेडरूम मिलते हैं जिसके अलग अलग डोर और विंडो है। ये आपका किचन एरिया है। तो आपको इस रूम में पूरे लगभग तीन रूम मिल जाते हैं इस एरिया में, और आपको किचन, बड़ा सा किचन, लेट एंड बाथ और स्टेयर्स और एक बड़ा सा बारंदा भी देखने को मिल जाता है। तो ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर की अगर हम बात होगी। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर पर आप जैसे जाएंगे तो पीछे का बिल्कुल सेम है, वही दोनों बेडरूम आपको मिलेंगे, वही किचन, वही लेट एंड बाथ और स्टेयर्स, और वही आपका बड़ा सा आंगन आप इसे बोल सकते हैं या ओपन स्पेस बोल सकते हैं। फ्रंट में आपका जो गेस्ट रूम था वो भी आपको मिल जाता है, और ये आपको एक बड़ा सा बालकनी मिल जाती है दोस्तों फ्रंट में, जो आप बाहर से कहीं भी अपने घर का वो अब आप बाहर आकर बैठ सकते हैं, इससे वेंटिलेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, हवा आपको पूरी तरीके से यहाँ से पास होती रहेगी। जो नीचे बारंदा था वही आपकी बालकनी ऊपर भी बन जाती है। तो ये फर्स्ट और ग्राउंड फ्लोर, ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर हो गया।
अब अगर हम रेलिंग की बात करें तो ये दोस्तों मैंने स्टील या आयरन की आप बहुत ही नॉर्मल सी रेलिंग लगवा सकते हैं, लो बजट इसीलिए मैंने क्रिएट किया है। और ये जो आप स्टार्टिंग में दे रही है दोस्तों एक एलिवेशन है, आप ईंटों का भी बनवा सकते हैं, किसी का भी पीओपी का बनवा सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर दोस्तों कुछ भी नहीं है, चार चार फीट का लगभग चारों तरफ बाउंड्री है और रेलिंग और front elevation आपका मैंने यहाँ पर क्लोज कर दिया। अगर आप और भी ऊपर बनवाना चाहते हैं तो यही स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक आप पहुँचा सकते हैं। तो ये पूरा प्लान था। अब हम बात करते हैं इसमें कॉस्ट कितना लगेगा। इसको कॉस्ट फाइंड आउट करने के लिए दोस्तों मैंने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, जिस एप्लीकेशन का नाम Small House Plan है। आप इसे प्ले स्टोर पर भी सर्च कर सकते हैं। इसे डाउनलोड कैसे करना है, इसे यूज कैसे करना मैं आपको बता देता हूँ।
एप्लीकेशन डाउनलोड करने के अपने मोबाइल फ़ोन पर आएंगे प्ले स्टोर पर, और प्ले स्टोर पर जैसे ओपन करते हैं इसमें आपको सर्च करना होगा Small House Plan. मैंने ऑलरेडी सर्च किया तो मेरा एप्लीकेशन थोड़ा नीचे अभी दोस्तों आ रहा है, स्टार्टिंग है। तो आप नीचे आएंगे, हमारा लोगो आप जानते हैं, जो ऑफिशियल लोगो है हमारा, वहाँ पर जैसे आप नीचे आते हैं तो आपको मिलेगा हमारा एप्लीकेशन। देखिए मैंने लिंक फिलहाल डिस्क्रिप्शन में दिया, डायरेक्टली आप लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा एप्लीकेशन है, देखिएगा ये वाला लोगो है, इसे आप इंस्टॉल कर लें। मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पर पहुँच जाएंगे। आप जैसे जैसे ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपका ये स्ट्रक्चर पूरा ओपन हो जाता है। ये देखिएगा ये सारे ऑप्शन आपको दिए हैं। ब्रिक कैलकुलेशन, घर में आपके कितनी ईंटें लगेंगी, प्लास्टर में कितना मटेरियल लगेगा वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके कॉलम में कितना मटेरियल लगेगा, छत स्लैब में आपका कितना लगेगा, प्राइमर पुट्टी क्या लगेगा, बीम में क्या लगेगा, अलग अलग आप फाइंड आउट करके अलग अलग कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूँ स्लैब का। अगर आपको घर में स्लैब बनवानी है, छत बनवानी है, तो आप मतलब टोटल पहले आप लेंथ फाइंड आउट कर लें अपने स्लैब की, कि सपोज that एक हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है, लंबाई सपोज आपकी जो लेंथ है वो पचास फीट है और जो विड्थ है मान लो वो बीस फीट है स्लैब की, तो वो डाल दिए। स्लैब थिकनेस आप कितना दस इंची लेंटर डलवाना चाहते हैं स्लैब या बारह इंची जो भी, इसका मिक्सचर रेशियो आप कैलकुलेट कर लें, गिट्टी सीमेंट और मोरम का क्या रेशियो आप रखना चाहते हैं। एक बोरी अगर आप सीमेंट रखना चाहते हैं तो दो बोरी सीमेंट, मोरम में पाँच बोरी, ये वगैरह, वो भी आप जो देखते हैं। इसका डायमीटर ऑफ बार, तीन सूत का सरिया डालेंगे लेंटर में या स्लैब में या चार सूत का वो डालें। इसका डिस्टेंस बिटवीन बार, आप जो छत बनवा रहे हो उसमें जो सरिया पड़ेगा वो कितनी कितनी दूरी पर पड़ेगा वो डालना। मैंने छः इंच पर डाल दिया। कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं। सीमेंट कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, एग्रीगेट कितना लगेगा, स्टील कितना लगेगा। अगर आपको रेट फाइंड आउट करना है तो रेट पर क्लिक करेंगे। आपके यहाँ जो ईंटें ईंटों का इस समय चल रहा होगा प्राइस वो आपको डालना है, क्योंकि अलग-अलग जगह दोस्तों ईंट वगैरह अलग-अलग होती है तो प्राइस अलग-अलग होते हैं। तो मैंने इसलिए यहाँ पर फिक्स नहीं किया है। जो भी आपके यहाँ चल रहे हैं वो सब प्राइस डालेंगे तो ग्रांड टोटल यहाँ पर एस्टीमेट आपको दिखा देगा। तो ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ से आप पूरा घर का आपने एस्टीमेट फाइंड आउट कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching.